So traders, इस वीडियो में हम बात करेंगे about Nifty and bank Nifty analysis and stock के ऊपर हम बात करने वाले हैं जो कि आपके लिए यूजफुल हो सकता है फॉर मंडे के सेशन के लिए, that is on seventeenth, that is on seventeenth of May. Okay, तो सबसे पहले अगर हम nifty को देखते हैं तो जो हमने लास्ट सेशन में हमने डिस्कस किया था अबाउट nifty की nifty में या bank nifty में अपसाइड मोमेंटम आ सकती है, ब्रेकआउट आ सकता है, तो कहीं ना कहीं nifty में ट्रेडर्स अगर हम लोग यहाँ पर ऊपर से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं लाइक this, तो एक ब्रेकआउट तो आ चुका है बॉस। यहाँ पर मुझे क्लियरली एक ब्रेकआउट दिख रहा है, ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग nifty ने दे दी है। बट एक चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, उसको हम बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते, वो है ये दो कैंडल। लास्ट यहाँ पर दो कैंडल पे अच्छी खासी यहाँ पर हमको रिजेक्शंस दिख रही है, तो कहीं ना कहीं बायर्स इतने भी अट्रैक्टिव नहीं है या बायर्स इतने भी पावरफुल नहीं है कंपेरेटिवली सेलिंग के। कोरोना वायरस है, बहुत सारे पेंडेमिक चल रहा है, बहुत इश्यूज चल रहे हैं हमारे कंट्री के अंदर, तो कहीं ना कहीं जो बायर्स हैं उनका इतना कॉन्फिडेंस मुझे नहीं दिख रहा है मार्केट के अंदर। और यहाँ पर ये दो कैंडल भी दिख रहा है कि यहाँ बस ब्रेकआउट करने के लिए बहुत ज़्यादा ताकत लग रही है nifty के अंदर। ऑल राइट, तो अब हम क्या करेंगे, लाइक प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए फॉर मंडे। तो पहले बात हम लोग टेन, टेन मिनट्स के चार्ट पे चलते हैं, इसको हटा देते हैं कि चलो ये ब्रेकआउट कैंडल है वगैरह। अब हम क्या करेंगे ऑन मंडे के दिन पे, ब्रेकआउट लेवल्स तो यहाँ पर आ चुके हैं क्लोजिंग के टाइम पे, वी विल वेट. हम कितने लेवल्स का वेट करेंगे, कौन से लेवल्स का वेट करेंगे फॉर nifty ब्रेकआउट। हम वेट करेंगे जैसे ही ये जोन को क्रॉस कर देता है, जैसे ही ये लेवल्स को क्रॉस कर देगा विच इज अराउंड 14,715, ये लेवल्स के ऊपर 10 या 15 मिनट तक अगर nifty टिक जाता है देन वी कैन एक्सेप्ट कि हाँ बॉस अब मार्केट थोड़ा अपसाइड रिकवरी कर सकता है, थोड़ा अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है। देन वी कैन एक्सपेक्ट कि चलो हाँ बॉस ये है एक resistance zone which is around 775 and उसके बाद ये है गैप वाला एरिया विच इज अराउंड 825 के आसपास। ओके, अब ये हो गया बाइंग साइड। थोड़ा हमको वेट करना पड़ेगा क्योंकि हमने 30 मिनट्स के चार्ट पे देखा कि बॉस यहाँ पर थोड़ा रिजेक्शन दिख रहा है और कोई स्ट्रॉन्ग पावरफुल कैंडल नहीं है हमारे पास। तो what we are doing over here, हम यहाँ पर वेट कर रहे हैं जैसे ही ये विक वाला पोर्शन जो है इसके ऊपर सस्टेन होना स्टार्ट होगा, then we are going to consider कि हाँ यहाँ पर शॉर्ट टर्म के लिए हम लोग बाइंग साइड देख सकते हैं फॉर द टारगेट ऑफ 1478। यहाँ पर हम छोटे टाइम पे जाते हैं, फॉर द टारगेट ऑफ फोर्टीन 14,780 और 14,832 या 830 के आसपास विथ स्टॉप लॉस ऑफ ये रिसेंट जो यहाँ पर इसका सपोर्ट बना है ये हम स्टॉप लॉस दे सकते हैं। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर आप देख रहे हो 715 के आसपास के हम लोग बाइंग करेंगे, सस्टेन करेगा तो ही बाय करेंगे। स्टॉप लॉस अराउंड 645 के आसपास रख सकते हैं जो इस नियरली सपोर्ट होगा। जैसे थोड़ा बहुत ऊपर जाए तो आप स्टॉप लॉस क्विकली ट्रेल कर देना। क्यों? रीजन बहुत सिंपल है, ये ट्रेंड लाइन है जो कि सपोर्ट की तरह एक्ट करेगी। एक बार फिर ये ब्रेक हो जाएगा तो कहीं ना कहीं nifty फिर नीचे की तरफ आ सकता है। तो ये स्टार्टिंग में स्टॉप लॉस लगाने वाला लेवल होगा। थोड़ा मार्केट ऊपर की तरफ परफॉर्म करते हैं तो जैसे जैसे ये ट्रेंड लाइन ऊपर की तरफ बढ़ती जाएगी, मतलब यहाँ पर nifty ऐसा सस्टेन होते रहेगा। Then you have to shift your stop loss यहाँ से ऊपर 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 आपको ऐसा लेना है टिल your target comes या रीचेस। ओके, अब अगर हम इसका दूसरा साइड अगर हम बात करें, दूसरे एंगल की बात करें फॉर शॉर्टिंग साइड, तो अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखते हैं ट्रेडर्स, तो ये अगेन उसने एक बेयर वाला एंगल बनाया है। यहाँ पर आप ध्यान से अगर ऐसा देखते हो और अगेन यहाँ पर कहीं ना कहीं एक बेयर फ्लैग जैसा मुझे दिख रहा है। तो अगर कल मार्केट नीचे की तरफ जाता है और हमको यहाँ पर ब्रेकडाउन के हिसाब से दिखता है तो what we can do, simply हम यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं। ऊपर का ये लेवल्स का स्टॉप लॉस रहेगा, जो हमारा वहाँ पर वेटिंग एरिया है बाइंग करने के लिए, वो हम स्टॉप लॉस लगा के रखेंगे। नीचे के लेवल से ब्रेकडाउन आता है तो हम शॉर्ट करेंगे फॉर टारगेट ऑफ ये सपोर्ट लेवल, या थोड़ा उसके नीचे भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ खास ऐसा है नहीं। ये लेवल्स के आसपास हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अपना nifty ये लेवल्स पे आ सकता है, विच इज अराउंड 550 और 560 लेवल्स के आसपास। ट्रेंड लाइन जिस हिसाब से इसने एंगल से जिस हिसाब से बनाया है कि इसको ब्रेकडाउन देना चाहिए, बट हम रेडी दोनों साइड हैं। ये साइड में साइकोलॉजी कैसे बैठ रही है, 715 के ऊपर तो सस्टेन हो गया तो हम बाइंग साइड देखेंगे। नीचे यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया, सिंपली नीचे का शॉर्ट, ऊपर का stop loss, and this will be your target. That is the analysis of Nifty. Let's talk about bank Nifty. एक चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा जरूर, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है, देखिए ये है nifty का 30 मिनट्स का चार्ट एंड ये आपके राइट साइड में bank nifty का चार्ट। तो यहाँ पर आपको क्लियरली दिख रहा है कि nifty फिर भी पॉजिटिव मोमेंटम अपसाइड दिखा रहा है। At the same time bank, bank Nifty जो है वो काफ़ी ज़्यादा वीक लग रहा है हमको। तो bank nifty को बाइंग करने की सलाह तो मैं नहीं दूंगा। देखिए दो चीज़ें हो सकती है, एक या तो bank nifty क्विकली रिकवरी कर देगा, जो फ्राइडे का पेंडिंग उनका उसका अपमूव था वो क्विकली रिकवर करेगा मंडे को, या तो वो bank nifty के फॉल के वजह से हमारा nifty भी नीचे की तरफ फॉल आ सकता है, उसका भी हमको इंतजार है। नीचे का ब्रेकडाउन हमारे लिए बना पड़ा हुआ है, जैसे ही आता है हम शॉर्ट कर सकते हैं। Now let's talk about only bank Nifty. Bank Nifty के हम क्या कर सकते थे कि bank nifty में अगर हम लोग 15 मिनट के चार्ट पे जाते हैं तो कहीं ना कहीं ट्रेडर्स देखिए इसने सेटअप बनाया है, it's a wedge pattern.
ये आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये एक वेज पैटर्न है जिसकी प्रोबेबिलिटी बहुत हाई होती है अपसाइड ब्रेक करने की। अब देखो यहाँ पर मैं आपको कंफ्यूज नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको सब सिनेरियो बता रहा हूँ, आपको कैसा सिनेरियो होगा तो आपको कैसा काम करना है, तो आपको स्टेप बाय स्टेप अगर नहीं समझ में आता है दो बार रिपीट करके देखो वीडियो तो आपको क्लियर हो जाएगा कि मैं आपको कैसे साइकोलॉजी और हर पॉइंट को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब यहाँ पर इसने वेज पैटर्न बनाया है, तो अगर कल लेट से ये लेवल्स के आसपास ब्रेकआउट दे देता है bank nifty तो हम क्विकली अपसाइड मोमेंटम देख सकते हैं for this target, this target और gap filling target. Okay, wedge pattern के हिसाब से अनुसार इसको ब्रेकआउट अपसाइड देना चाहिए। ये एंगल जनरली ऊपर जाके मोमेंटम करता है, नीचे ज्यादा सस्टेन नहीं करता है। अब ये कब फेल हो सकता है? जब लेट से ब्रेकडाउन यहाँ पर तो अपना एक सपोर्ट लेवल जैसे बना है, क्लोजिंग होते होते कल गैप अप खुल गया मंडे के दिन पे वगैरह वगैरह, ऐसे करके हम लोग अज्यूम कर सकते हैं कि वो फेल हो सकता है। रेस्ट 90% चांस होता है कि ये अपसाइड ब्रेक कर देता है। तो इसका मतलब ये भी नहीं आपको बस सवेरे होते ही नौ सवा नौ बजे आपको यहाँ पर बाय करना है, नहीं, आपको वेट करना है, वॉल्यूम जनरेट होते हुए देखना है, ब्रेकआउट सस्टेन होते हुए देखना है, nifty भी क्या उसको फॉलो कर रहा है क्या, ये सब चीज़ें कंफर्मेशन के बाद आप छोटे टाइम फ्रेम पे एक मिनट, तीन मिनट, फाइव मिनट, व्हाट्सएप ओवर आप जिस पे कंफर्टेबल हो आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हो for this stop loss, with this stop loss and this will be your target levels for the bank Nifty. Alright, ये हो गया अपसाइड मोमेंटम। अगर हम शॉर्ट साइड की बात करें तो bank nifty देखिए सिंपल सा अगेन इसने ब्रेकडाउन वाला एंगल बनाया हुआ है, इतना खास ब्रेकडाउन वाला एंगल नहीं है कंपेरेटिवली nifty. हो सकता है कि ये लेवल से वो अपसाइड मोमेंटम दिखाते जैसा वो एंगल बन रहा है। अगर नहीं होता है तो again what we can do, यहाँ पर ब्रेकडाउन जैसे दिख रहा है, ऊपर का स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस आपका ऊपर का लेवल्स का होगा and target we can expect this support zone we can be your target which is around 250 points downward from here. Stop loss आपका अराउंड यहाँ से अगर आप कैलकुलेट करके देखते हो तो रफली 150 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस बैठ रहा है, 250 पॉइंट्स का यहाँ पर आपका टारगेट बैठता है। ओपनिंग होती है अगर ब्रेकडाउन दे रहा है तो this will be the aggressive trade. थोड़ा सोच समझ के अगर आपको काम करना है तो personally I am going to wait for this breakout. यहाँ पर ब्रेकआउट जैसे बनता है और छोटे टाइम फ्रेम पर अच्छी स्टोरी वगैरह बन जाती है तो I am going to buy at this level with small stop loss and this will be my target, जिस हिसाब से मेरा वहां पर आर आर रेशियो होगा। ओके, तो फॉर एग्रेसिव ट्रेडर हाँ वो कंटिन्यू देख सकते हैं कि शॉर्टफॉल आ सकता है, ब्रेकडाउन हो सकता है and this can be the target. Okay, according to Nifty हमको थोड़ा बाइंग साइड ज्यादा देखना चाहिए, शॉर्टिंग साइड कम देखना चाहिए, क्योंकि मार्केट में ऑलरेडी वैसे एंगल्स क्रिएट हो चुके हैं, अपसाइड मोमेंटम की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, डाउन साइड की थोड़ी कम दिख रही है एज पर एंगल। मंडे को क्या न्यूज आ गया, कुछ गैप डाउन हो गया, ये वो, that is complete different story, हमको उस हिसाब से एक्ट करना है। As of now last closing Friday के हिसाब से अपसाइड मोमेंटम तो बनता है। ओके, सो अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट स्टॉक की which is SBI.
एसबीआई का अगर हम लोग ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं ट्रेडर्स देखिए बहुत ही सिंपल सा मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, साथ में हम लोग एक अप साइड वाली भी ट्रेंड लाइन बना देते तो कहीं ना कहीं एक चैनल पैटर्न जैसा रिएक्ट किया है। अब उसने ये पैटर्न जाके ब्रेक किया हुआ है यहाँ पर विथ वॉल्यूम्स के साथ। यहाँ पर आप वॉल्यूम भी ऑब्जर्व कर रहे होंगे, वॉल्यूम में भी एक अप मूव आया है और यहाँ पर सिंपल सा एक ब्रेकडाउन आया है। तो अगर कल मंडे के दिन पे bank nifty हमको कमजोर दिखता है, नीचे की तरफ जाते हुए दिखता है, तो एसबीआई आपके रडार लिस्ट पे जरूर होना चाहिए। सिंपल सा हम लोग ये लेवल्स पे शॉर्ट कर सकते हैं विच इज अराउंड 359.50, 359.50 के नीचे शॉर्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस रख सकते हैं हम लोग 5 पॉइंट्स का यहाँ पर, विच इज अराउंड 364.50 के ऊपर का स्टॉप लॉस होगा। टारगेट हमको ये नहीं देना है, target will be this zone, क्योंकि ये है एक्चुअल जोन वाला प्रॉफिट और एक्चुअल, एक्चुअल जो जोन है सपोर्ट वाला हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो विच इज अराउंड 351 टू 352 ये जोन बैठ रहा है टारगेट का। तो हम ये टारगेट के लिए with 5 point of stop loss हम शॉर्ट कर सकते हैं एसबीआई को, अगर bank nifty कमजोर दिख रहा है मंडे के दिन पे तो। नेक्स्ट अगर हम बात करें बजाज फिनसर्व, बजाज फिनसर्व ट्रेडर्स देखिए अगर मैं यहां पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूं तो यहां पर क्लियरली एक चीज समझ में आ रही है हमको कि कहीं ना कहीं बजाज फिनसर्व एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है। ये अपर लेवल्स हैं, ये लोअर लेवल्स, ये अपर लेवल्स, ये लोअर लेवल, फिर ये अगेन अपर लेवल्स। और अगर हम लोग अपर लेवल्स की बात करें तो देखिए ये रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस। तो क्या लग रहा है हमको यहाँ पर ऑलमोस्ट 4 बार ट्राई हो चुका है। और अगर nifty अगर नेक्स्ट डे पे मंडे के दिन पे अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बजाज फिनसर्व एक अच्छा हैवी वेट है nifty के अंदर, तो अगर यहाँ पर हमको ब्रेकआउट जैसे दिखता है तो वी कैन कंसीडर, हाँ बहुत यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। तो सिर्फ यहाँ पर देखिए चैनल बेसिस पे नहीं बोल रहा हूँ ट्रेडर्स में यहाँ पर, ओके। यहाँ पर और क्या रीजन है इसके अलावा, इसके अलावा रीजन है कि बॉस ये एक सपोर्ट जोन, जोन के आसपास आके खड़ा हो गया, ओके। यहाँ पर पहले बहुत बार टेस्ट हुआ है ये लेवल्स के ऊपर और मार्केट फाइनल एक अपमूव दिखाया। अब यहाँ पर कहीं ना कहीं एक शार्प मोमेंटम की तरह एक नीडल बन के यहाँ पर खड़ा है और मार्केट ने फिर इसको बाउंस बैक दिखाया हुआ है, ओके। इरिस्पेक्टिव मार्केट कंफ्यूज्ड है, अप है, डाउन है, फिर भी यहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट जोन की तरह एक्ट हुआ है। अब एक तो ये हो गया सपोर्ट जोन, साथ में चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट हो सकता है। थर्ड कंफर्मेशन क्या है इसका कि अगर मैं नीचे से फिबोनाची ड्रॉ करता हूं, लाइक लेट से बॉटम से फिबोनाची, तो देखिए अगर मैंने बॉटम से फिबोनाची ड्रॉ किया तो कहीं ना कहीं बॉस ये हमारा 38.2% के आसपास सपोर्ट लेके बाउंस बैक कर रहा है, तो which is good and healthy sign कि हाँ फिबोनाची की रिस्पेक्ट कर रहा है, अपना चैनल पैटर्न बन रहा है और चैनल पैटर्न ब्रेकआउट का यहाँ पर प्रोबेबिलिटी इज वेरी हाई क्योंकि वो 4 बार टच कर चुका है, सपोर्ट जोन से बाउंस बैक कर रहा है। तो व्हाट वी कैन डू, अगर मैं इसको हटा दूं, so we can wait for this breakout, okay. हम यहाँ पर आराम से वेट कर सकते हैं for this breakout level which is around रफली 11,1020।
ओके, 11,010-20 के आसपास ब्रेकआउट लेवल होगा। We can enter here with stop loss of just 50-60 points. यहाँ पर हमारा 50-60 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस होगा। उसके अगेंस्ट में वी कैन से कि हाँ boss, this is my target which is around 100 120 points, और नेक्स्ट टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं this resistance can be your next target. Okay, क्या लॉजिक है यहाँ पर? चैनल पैटर्न है, चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट होगा तब एक्शन लेना है। फिबोनाची का सपोर्ट है, सपोर्ट जोन के आसपास से स्टॉक जो ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, दैट इज द रीजन कि हम इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं और बाइंग के लिए देखेंगे। अब इसी का ही उलट अगर मैं बजाज फाइनेंस की बात करूं तो बजाज फाइनेंस ट्रेडर देखिए, हमने लास्ट डिस्कस किया था कि हाँ यहाँ पर एक एंगल बन रहा है। We have discussed on 30 minute last session में आपने देखा होगा कि यहाँ पर एक एंगल बन रहा है और इसकी प्रोबेबिलिटी इज वेरी हाई कि वो ब्रेकआउट देके ऊपर की तरफ जाएगा। बट डॉट अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखते हो तो डॉट ये लेवल से एक रिजेक्शन आ गया और बजाज फाइनेंस नीचे की तरफ आ गया। अब मैंने बजाज फाइनेंस को फिर से सिलेक्ट किया फॉर व्हाट पर्पस। अगर मैं 15 मिनट के चार्ट पे आता हूं तो बजाज फाइनेंस का यहाँ पर देखिए जो हमने लास्ट सेशन डिस्कस किया था, this was the support zone. अब उस सपोर्ट जोन को रीटेस्ट किया जा रहा है। ओके, यहाँ पर ब्रेकडाउन आया, ब्रेकडाउन आने के बाद एक ये रीटेस्ट हो रहा है। यहाँ पर आपको वॉल्यूम भी दिख रहा होगा, लास्ट में क्लोजिंग होते हुए एक अच्छी सेलिंग आई है, एक अच्छा सेल ऑफ आया है। तो इस लेवल को, मतलब एक लेवल है, उसको ब्रेक किया गया है, अब उसको रीटेस्ट किया गया है, अगेन वो फॉल बैक कर सकता है। ये एक बहुत ही बेसिक price action की चीज मैंने आपको यहाँ पर बताई है। ओके, अगर आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे काम करते हो तो आपको ये चीज पता होगा कि ये पहले सपोर्ट जैसे एक्ट कर रहा था, घूम के आया तो अब वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकता है। तो सेम चीज हम यहाँ पर भी देख रहे हैं और फील कर रहे हैं कि हाँ बॉस ये सपोर्ट जोन था, अब कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकता है। साथ में अगर मैं ऊपर से फिबोनाची लगा के देखता हूं बजाज फाइनेंस के अंदर, तो देखिए ये टॉप बना है कहीं ना कहीं, और मैं बॉटम तक लगा के देखता हूं तो क्लियरली 38.2% का रिजेक्शन बैठ रहा है। So what we can do in this Bajaj Finance trade, हम वेट करेंगे फॉर दिस ब्रेकडाउन। जैसे ही ब्रेकडाउन आया यहाँ पर, so we can take a action. अगर nifty के nifty मंडे के दिन पे नीचे की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, so we will short at this breakdown. ऊपर का हम स्टॉप लॉस लगाएंगे, target we can expect minimum this one, और इसके नीचे वाला जो भी सपोर्ट लेवल होगा, let's say this one can be your target. Okay, बहुत ही सिंपल रीजन है। पहले हमने एक्सपेक्ट किया कि वो बाउंस करेगा, बट अच्छा खासा यहाँ पर फॉल बैक कर चुका है। वो फॉल करने के बाद वो सपोर्ट को रीटेस्ट कर रहा है। सपोर्ट को रीटेस्ट करने के बाद 38.2% का फिबोनाची रिजेक्शन है, और यहाँ पर अब हम वेट कर रहे हैं फॉर दिस ब्रेकडाउन की। जो हम थ्योरी पे काम कर रहे हैं कि ये फॉल हुआ, दिस इज रिट्रेसमेंट, और अब वो अगेन फॉल बैक करेगा, तो हम रैंडमली ट्रेड नहीं कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, हम वेट कर रहे हैं फॉर दिस ब्रेकडाउन। अगर एग्रेसिव ट्रेड लेना है तो हम एग्रेसिव ट्रेड कैसे ले सकते हैं? एग्रेसिव ट्रेड मॉर्निंग में हम लोग यहाँ पर जैसे ही मार्केट ओपन होता है हम यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं। क्यों शॉर्ट करेंगे? क्योंकि ये रेजिस्टेंस लाइन है। Okay, this is the resistance line which Bajaj finance is following. तो हम ये लेवल्स का स्टॉप लॉस लगा के ओपन होते शॉर्ट कर सकते हैं। अगर nifty नीचे की तरफ जा रहा है, nifty फॉल कर रहा है या गैप डाउन खुला है या व्हाटसोएवर, nifty में बेयर फेज बन गया तो आप ये लेवल्स को शॉर्ट कर सकते हो, but mind it that will be aggressive. आप पहले ही ब्रेकडाउन के पहले शॉर्ट करो तो थोड़ा सा एग्रेसिव हो जाता है। सेफ ट्रेडर के लिए वेट करना चाहिए ब्रेकडाउन के लिए, ऊपर का स्टॉप लॉस, नीचे का आप टारगेट लगा सकते हो इन बजाज फाइनेंस। और अगर अभी तक वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। वीडियो थोड़ी बड़ी बनने वाली है बट मैं डिटेल में एनालिसिस आपके साथ शेयर करता हूं ताकि आप कॉन्फिडेंटली एक डिसीजन ले सको। तो लाइक तो बनता है, एक लाइक जरूर कर देना वीडियो को। अब हम बात करने वाले हैं एच सी एल टेक के ऊपर। एच सी एल टेक अगर हम बड़े टाइम फ्रेम पे बात करें ट्रेडर्स, तो कहीं ना कहीं हमको यहाँ पर दिख रहा है कि बॉस एक ये ब्रेकआउट आ चुका है, बट अगर हम इसको थोड़ा ध्यान से देखते हैं, अगर मैं प्रॉपरली ट्रेंड लाइन बनाता हूँ तो ट्रेंड लाइन मैं ऐसे बनाता हूँ तो यहाँ पर एक चीज़ दिख रही है मुझे कि बॉस ये एक रिजेक्शन जोन है, ये एक रिजेक्शन जोन है एंड अगेन ये एक रिजेक्शन जोन है। ओके, अब इसको हम कैसे फायदा उठा सकते हैं? यहाँ पर रिजेक्ट हो गया, यहाँ पर रिजेक्ट हो गया, यहाँ पर रिजेक्ट हो गया और काफ़ी अच्छी मोमेंटम आई है एंड में। और मंडे के दिन पर लेट्स से nifty नीचे की तरफ जा रहा है तो हम इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं विथ थॉट प्रोसेस। क्या रहेगा हमारा, 15 मिनट्स के चार्ट के ऊपर हम जाएंगे। ये हमने बनाया resistance, resistance and resistance, sorry this will be your resistance. यहां पर ये रेजिस्टेंस बन गया, ये रेजिस्टेंस बन गया और ये बन रहा है आपका सपोर्ट, सपोर्ट, सपोर्ट। ओके, ये बन गया आपका रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस एंड रेजिस्टेंस, ये बन रहा है आपका support, support and we can expect this will be act as an support. Okay, तो यहां पर ध्यान दो ट्रेडर्स, मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं, एक ब्रेकआउट बन के दिख रहा है, बनने के हिसाब से बन रहा है, बट 15 मिनट के चार्ट पे अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री देखते हैं, इसका रीसेंट एक्शन देखते हैं, तो ये लेवल्स के आसपास कहीं ना कहीं देखिए बहुत बड़ी कैंडल बनी हुई है, ओपन होते ही यहाँ पर सेल ऑफ आया, तो हो सकता है सेम वही लेवल्स के आसपास हम लोग मंडे को भी वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। So what we can do, we can short at this level. ये लेवल्स पे हम शॉर्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस क्या रहेगा, क्या हम स्टॉप लॉस ये लगा सकते हैं? नहीं, बहुत जल्दी स्टॉप लॉस हिट होने के चांस हो जाएंगे। व्हाट वी कैन डू, हम स्टॉप लॉस थोड़ा सा ऊपर लगाएंगे, थोड़ा स्मार्टली प्ले करेंगे हम, स्टॉप लॉस हम लगाएंगे ये जोन के आसपास। जैसे ही ये लेवल्स ब्रेक होगा तो कंफर्म हो जाएगा कि हाँ बॉस यहाँ पर भी अटैक हो सकता है, यहाँ पर भी अटैक हो सकता है। अगर nifty कमजोर दिख रहा है मंडे के दिन पे तो हम ये लेवल्स के ऊपर एक रेड कैंडल समझो 10 मिनट का बन जाता है या 15 मिनट का रेड कैंडल बन जाता है तो फॉलो अप आ सकता है, वो कंटिन्यू रिट्रेस कर सकता है। रिट्रेसमेंट डायरेक्ट रिट्रेसमेंट नहीं होगा, फॉल रिट्रेस फॉल ऐसा बन सकता है। तो हम लोग यहाँ पर ये लेवल्स पे शॉर्ट कर सकते हैं विद दिस स्टॉप लॉस। अगर हमको शॉर्ट करना है तो रफली 909 के नीचे स्टॉप लॉस लगा, 909 के नीचे एंट्री कर सकते हैं। बेयर कैंडल बन रहा हो, nifty नीचे जा रहा हो तो 909 के नीचे हम शॉर्ट कर सकते हैं with stop loss of around of around 916 के आसपास का हम स्टॉप लॉस दे सकते हैं। एंड वी कैन एक्सपेक्ट कि हाँ बॉस ये टारगेट आ सकता है which is around nine, sorry Nine double zero round number का हम एज एन टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लॉजिक बहुत सिंपल है ट्रेडर्स, अच्छा मूव आया है, एग्री, टोटली एग्री, ब्रेकआउट जैसे बन सकता है, बट ऐसा मूव बनता है ना ट्रेडर्स, जो ये मूव है इसका सस्टेन होना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। For that it has to retrace, तो रिट्रेस हो सकता है 905, 904, 903 तक भी आता है, तो भी अगर हम लोग स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए रुके तो कॉन्फिडेंटली हम लोग 900 वाला लेवल रुक सकते हैं। और अगर nifty नीचे भी आता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं, हम लोग ईजिली 900 का हम लोग टारगेट अचीव कर सकते हैं, may be more than that अगर 900 ब्रेक कर देता है राउंड नंबर तो। ओके, तो I hope you understood the session completely, आप समझ चुके हो हमने किस हिसाब से Nifty, bank Nifty, SBI, Bajaj Finserv, Bajaj finance and HCL tech के ऊपर हमने बात की और डिस्कस की आपको कैसे मंडे के लिए प्रिपेयर रहना है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। Thanks for watching, will see you in the next video.